दिवावली का पर्व एक सप्तहा बाद है लेकिन इसके पहले ही धोग पढ़वा का एक वीडियो वाइरल हो गया है जिसमें मद्यपदेश पुलिस का एक सिपाही बकायदा सभी नर्देशों और नियमों को धता बता कर मंत्री जी के पैर्च होकर आशरवाद ले रहा है दरसर पूरा मांजरा मद्यपदेश की आर्थिक राजधाने इन दौर में देखने को विला जहां शनिवार को प्रदेश के लोग स्वास्थ मंत्री तुलसी राम सिलावट अपने विदानसबा शेतर सावेर में खाद विभाग की लेब की आधाशिला रखने के साथ भूमी प कि अधा है कि उसमीं साफ देखा जा रहा है मंत्री सिलावट जैसे ही अपनी कार से इतरते हैं। वैसे ही उनके समर्थक कभी हाथ मिलाते हैं तो कभी पैर चूकर आश्रवात लेते हैं ऐसे में पुलिस अधिकारी भी मौके पर मंत्रे जी से हाथ मिलाते हैं लेकिन इतने में ही एक सिपाही मंत्रे सिलावट से पहले तो हाथ मिलाता है और बाद में पैर भी छूटा है सारजने कस्तान पर खाके के धोग पड़वा का वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है जिसके बाद हर किसी की जुबान पर यही बात आ रही है कि पद की गरीमा के आगे बैचारा सिपाही खाके की साख को दाओ पर लगा बैठा इधर वीडियो के वैरल होने के बाद हर जगा सिपाही की किरकरी हो रही है और मंत्री जी के रुबाब पर भी सवाल उठ रहे है हाल ही में सरकार ने एक मंत्री ने अपने बगले पर एक पोस्टर लगवाया था कि पैर छूना मना है ये मंत्री राजणीती में चरण वंदना की परंपरा को गलत मानते हैं लेकिन शायद अन्य मंत्री को उनकी ये सलहा पसंद नहीं है सुब्सक्राइब रहे हैं